नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी YouTube channel PFP में। आज हम पिडिलाइट इंडस्ट्री के बारे में चर्चा करने वाले हैं। स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई से 25% क्रैश हो चुका है, भारी गिरावट देखने को मिली है। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में भी साढ़े चार परसेंट की गिरावट देखने को मिली है। तो ऐसी सिचुएशन में एज ए retail investor हमें क्या करना चाहिए, निवेश करना चाहिए या फिर और गिरावट देखने को मिल सकती है, इसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले कंपनी के क्वार्टर फोर के नंबर्स पर नजर डाल देते हैं। नेट सेल्स हमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 12% बढ़ता हुआ नजर आया, लेकिन नेट प्रॉफिट में 17% की गिरावट देखने को मिली। एबिटा भी 14% नीचे आता हुआ नजर आया। तो क्लियरली इसका मतलब है कि नेट मार्जिन में हमें भारी गिरावट नजर आती है, जो कि अच्छी बात नहीं है। फंडामेंटल्स के बारे में बात करें, प्रोडक्ट वाइज रेवेन्यू ब्रेकअप के बारे में बात करें तो अधेसिव्स एंड सीलेंट से 54.2% का रेवेन्यू आता है। कंस्ट्रक्शन एंड पेंट केमिकल से 19.9%, एयर एंड क्राफ्ट मटेरियल से 7.1%, इंडस्ट्रियल रेजिन से 6.4%। कस्टमर सेगमेंट के बारे में बात करें तो कंज्यूमर एंड बाजार प्रोडक्ट से 78.3% के कस्टमर यहाँ से आते हैं, इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स वाले 21.2% है। लोकेशन वाइज ब्रेकअप के बारे में बात करें, इंडिया से 83.5% का रेवेन्यू आता है, तो मेनली डोमेस्टिक बिजनेस है, लेकिन इंटरनेशनल बिजनेस हमें 16.5% कंट्रीब्यूट करता हुआ नजर आता है। फंडामेंटल रेशियोज के बारे में बात करें, आर ओ ई 20 है, आर ओ सी 24 है, भले ही अपने एवरेजेस से नीचे जाते हुए नजर आए हैं, अच्छी बात नहीं है, लेकिन ओवरऑल ये नंबर्स हमें अच्छे नजर आते हैं। नेट प्रॉफिट मार्जिन 15.5% के आसपास है। मार्जिन आप देख पाएंगे ओवरऑल कंपनी इंक्रीज करती हुई नजर आई है, लेकिन फिलहाल जैसे आपको क्रूड ऑयल बढ़ता हुआ नजर आया, इसके कारण मार्जिन में वापस गिरावट देखने को मिल रही है। डेट टू इक्विटी 0.04 है, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, मैनेजेबल कर्जा नजर आता है। तो ओवरऑल फंडामेंटल रेशियोज हमें अच्छे नजर आते हैं। फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में बात करें तो फाइनेंशियल ट्रेंड आप देख पाएंगे, पहले कोई बहुत बड़ी ग्रोथ देखने को नहीं मिल रही थी, रेवेन्यू थोड़ा बहुत ऊपर नीचे आपको होता हुआ नजर आता था, लेकिन कोविड के बाद आपको एक बहुत बड़ा जंप रेवेन्यू में देखने को मिला, लेकिन सेम तरीके से आपको प्रॉफिटेबिलिटी में जंप देखने को नहीं मिला है। प्रॉफिट ऊपर जरूर गया, 1.13 थाउजेंड करोड़ का जो प्रॉफिट था 2021 में, उससे बढ़कर ये 1.21 थाउजेंड करोड़ होता हुआ नजर आया, लेकिन जिस स्पीड से रेवेन्यू ऊपर गया उस स्पीड से प्रॉफिट ऊपर नहीं जा पाया, क्योंकि मार्जिन्स में हमें गिरावट देखने को मिल रही है, तो ऑफकोर्स ये अच्छी बात नहीं है। शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करें, टोटल प्रमोटर होल्डिंग 69.94% है, जिसमें से कुछ भी प्लेज नहीं है। म्यूचुअल फंड 4%, अदर DII 3.5%, FII 11.5%, retail and other category 11% के आसपास है। शेयर होल्डिंग पैटर्न मेरे हिसाब से अच्छा है, क्योंकि प्रमोटर के पास अच्छा खासा स्टेक है, 70% के आसपास का स्टेक है और कुछ प्लेज भी नहीं है, और इंस्टीट्यूशंस का भी इंटरेस्ट हमें नजर आता है।
एनालिस्ट के रेटिंग के बारे में बात करें तो 18 एनालिस्ट ने स्टॉक को कवर किया है, जिसमें से सिर्फ 16% का मानना है कि खरीदारी करनी चाहिए। हायर साइड पे 30% का अपसाइड है, मीडियन 8% है और लोअर साइड पे 9% की गिरावट बताई जा रही है। ज़्यादातर एनालिस्ट यहाँ पर बेचने की राय दे रहे हैं या फिर ना खरीदने की, होल्ड करने की, न्यूट्रल का टारगेट दे रहे हैं। उसका रीज़न है इसका वैल्यूएशन। 1 लाख करोड़ की मार्केट कैप है, 85 का पीई रेशियो है। वैल्यूएशन हमें यहाँ पर थोड़ा सा हाई नजर आता है, प्रीमियम वैल्यूएशन पे कंपनी ट्रेड कर रही है और प्रॉफिटेबिलिटी में उस हिसाब से कोई खास ग्रोथ हमें पिछले कुछ सालों में नजर नहीं आई है। इनफैक्ट हमें रेवेन्यू में भी कोई बहुत बड़ी ग्रोथ पिछले 3-4 सालों में नजर नहीं आई है। इस साल तो हमें रेवेन्यू में ग्रोथ देखने को मिली, लेकिन अब तक ग्रोथ देखने को हमें पिछले 3-4 सालों तक देखने को नहीं मिली थी। 2022 में तो रेवेन्यू ने अच्छा ग्रो किया और साथ ही साथ स्टॉक में भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिली है। क्रैश के बाद स्टॉक ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। 1250 का लो बनाने के बाद स्टॉक हमें 2750 तक जाता हुआ नजर आया और 2750 से स्टॉक वापस नीचे आ रहा है। 2000 के लेवल पे फिलहाल ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है, अपने सारे मूविंग एवरेज के नीचे है। 29.93 का डेली आरएसआई है, तो वीकनेस नजर आती है। वीकली चार्ट के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे वीकली चार्ट पे इसका जो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन था ये टूटता हुआ नजर आया, लेकिन एक फेक ब्रेकडाउन देखने को मिला, थोड़ी सी रिकवरी देखने को मिली। अब ये वापस हमें नीचे जाता हुआ नजर आता है। वीकली आरएसआई 34.39 है, काफ़ी ज़्यादा वीकनेस हमें वीकली चार्ट पे भी नजर आती है। मंथली चार्ट के बारे में बात करें तो मंथली चार्ट में भी वीकनेस है, क्योंकि मार्च के क्रैश के टाइम पे भी इसने 20 मंथ्स के मूविंग एवरेज को नहीं तोड़ा था, उसके ऊपर से सस्टेन होकर आपको ये ऊपर जाता हुआ नजर आया था। पहले भी कई बार इसने 20 मंथ्स के मूविंग एवरेज पे सपोर्ट लिया है और ऊपर जाता है, लेकिन फिलहाल ये सपोर्ट हमें टूटता हुआ नजर आता है। एक बार तो होल्ड करने की कोशिश की, लेकिन वापस ये नीचे जा रहा है। लो के नीचे तो ऑलरेडी निकल चुका है, तो हाई चांसेस हैं कि इसके नीचे ही हमें ये क्लोज भी होता हुआ नजर आ सकता है। मंथली आरएसआई 49.95 है, क्रैश के टाइम पे इसके नीचे आया था, उसके पहले ज़्यादातर टाइम तो ये 60 के ऊपर ही रहता है। तो लॉन्ग टर्म का जो चार्ट है मंथली चार्ट, वहाँ पर भी मोमेंटम हमें वीक होता हुआ नजर आता है। इंपॉर्टेंट लेवल्स के बारे में बात करें तो सबसे पहले हम रेजिस्टेंस लेवल डिस्कस कर लेते हैं। अब यहाँ पर ये सपोर्ट लेकर ऊपर गया था, ये लो टूट गया है, तो यही लेवल अभी इमीडिएट रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। और ये ब्रेकआउट कैंडल आप देख पाएंगे, इसके जो नीचे का साइड है वो हमें 1840 के आसपास नजर आता है, तो ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट हो जाता है। पहले यहाँ पर रेजिस्टेंस भी लिया था, इसके बाद आपको एक अच्छा मोमेंटम ऊपर के साइड पे देखने को मिला। वीकली चार्ट पे थोड़ा और बेहतर तरीके से समझ में आएगा। रेजिस्टेंस आप देख पाएंगे, यहाँ पर ये गिरावट देखने को मिली, सपोर्ट लेकर ऊपर गया, वापस एक ब्रेकडाउन हो गया, तो ये इमीडिएट रेजिस्टेंस हो जाता है। बाकी अगर हम एक जोन बनाना चाहें तो एक जोन भी यहाँ पर हम बना सकते हैं, 2160, 2050, ये जो जोन हो जाता है ये हमारा रेजिस्टेंस जोन हो जाता है। सपोर्ट के बारे में बात करें 1840 के आसपास का हमें यहाँ पर सपोर्ट नजर आता है, जहाँ से एक अच्छी रैली की हमें शुरुआत होती हुई नजर आई थी।
डेली चार्ट के बारे में बात करें तो यहाँ पर भी ये लेवल्स हमें कंफर्म होते हुए नजर आते हैं। चाहे तो यहाँ पर भी हम एक जोन बना सकते हैं। तो ये दोनों जोन्स को ध्यान में रख के ही हमें काम करना है। जो भी काम करना है शॉर्ट टर्म के लिए अगर सपोज हम काम करना चाहते हैं इसके ऊपर ही करना चाहिए, क्योंकि स्टॉक में वीकनेस है उसमें कोई डाउट नहीं है। ट्रेंड अभी वीक हो चुका है, तो जब तक ये ट्रेंड पॉजिटिव नहीं हो जाता है तब तक के लिए शॉर्ट टर्म के लिए काम करने से बचना चाहिए। मिड टर्म के लिए भी काम करना है तो भी हमें 2150 के ऊपर ही काम करना है। जब तक ये इसके ऊपर नहीं निकल जाता है तब तक के लिए हमें यहाँ पर बुलिश होने से बचना चाहिए। अब यहाँ पर बात करते हैं लॉन्ग टर्म के बारे में। अगर आपने क्वांटिटी ऑलरेडी होल्ड की है तो ऑफकोर्स आपको होल्ड करना चाहिए, अच्छी कंपनी है। पिडिलाइट इंडस्ट्री के फंडामेंटल्स काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिखाई पड़ते हैं, यहाँ पर आप होल्ड कर सकते हैं, कोई ऐसा फंडामेंटली इशू नज़र नहीं आता है। और ऐड करना चाहें तो ये 1840 से करके 1900 के आसपास का जोन है, यहाँ पर आप देख पाएंगे ये जोन एक अच्छा जोन है जहाँ पर आप एक्यूमुलेशन करने के बारे में सोच सकते हैं। ये जोन 1840 से करके 1910 के आसपास का जोन है, वाइड जोन है थोड़ा सा, लेकिन आप यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच सकते हैं। एक अच्छे लेवल पर स्टॉक आ जाएगा जहाँ पर थोड़ा बहुत एक्यूमुलेशन करने के बारे में सोचा जा सकता है। पॉजिटिव्स के बारे में बात करें तो कंपनी के फंडामेंटल्स अच्छे हैं, ग्रोथ भी हमें डिसेंट देखने को मिली है। एक्चुअली 2021 तक डिसेंट थी, अभी पिकअप होता हुआ नजर आता है। 2022 में रेवेन्यू में शानदार जंप देखने को मिला है। अगर ये ग्रोथ कंटिन्यू रहती है तो बहुत अच्छी बात है। शेयर होल्डिंग पैटर्न हमें अच्छा नजर आता है। नेगेटिव्स के बारे में बात करें, टेक्निकल्स वीक हैं, वैल्यूएशन प्रीमियम है, F I I D I I दोनों का स्टेक कम हो रहा है, लेकिन बहुत अग्रेसिवली कट कर रहे हैं, 15 से सीधा 10 आ गया, ऐसा कुछ नहीं है। एक एक दो दो परसेंट का हमें गिरावट यहाँ पर दिखाई पड़ता है इनके स्टेक में। मोस्ट ऑफ द एनालिस्ट हमें यहाँ पर बियरिश नजर आते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में करना क्या चाहिए, शॉर्ट टर्म और मिड टर्म के लिए तो वीक है, अवॉइड करना चाहिए। लॉन्ग टर्म के लिए खरीदारी करने के बारे में सोच सकते हैं। लेवल्स हमने चार्ट पर डिस्कस किए हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आता है, आपके इन्वेस्टमेंट और ट्रेडिंग डिसीजन में आपको ये मदद करता है। Thank you, stay happy, happy investing.